सबको जय मसीह की। और इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसी बातें बताऊंगा। परमेश्वर का वचन बताता है कि यदि आप सचमुच परमेश्वर के चेले हैं तो आप में ये चार बातें होनी ज़रूरी है। सबसे पहली बात कि अगर आपके ऊपर सताव आता है या परमेश्वर के वचन के कारण आपको लोग बुरा मानते हैं तो आपको इस बात की चिंता नहीं करनी। परमेश्वर के वचन में लिखा है, जब हम मत्ती पाँच अध्याय वचन दस को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, धन्य वह जो धार्मिकता के कारण सताए जाते हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। परमेश्वर का वचन बताता है कि यदि आप सचमुच प्रभु यीशु मसीह के चेले हैं तो आपको प्रभु यीशु मसीह की आवाज़ सुनना ज़रूरी है। जब आप परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं और उसके अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करते हैं, इसका मतलब है कि आप प्रभु यीशु मसीह की आवाज़ के अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करते हैं। जब हम यूहन्ना रचित सुसमाचार दस अध्याय वचन सत्ताईस को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, मेरी भेड़ें मेरा शब्द सुनती हैं, मैं उन्हें जानता हूँ और वह मेरे पीछे पीछे चलती हैं। परमेश्वर का वचन बताता है कि यदि आप सचमुच परमेश्वर के चेले हैं तो आपको विश्वास के साथ अपने जीवन को व्यतीत करते जाना है और प्रभु में बढ़ते रहना है। परमेश्वर के वचन में लिखा है इब्रानियों ग्यारह अध्याय वचन छः में, और विश्वास बिना उसे प्रसन्न करना अनहोना है, क्योंकि परमेश्वर के पास आने को विश्वास करना चाहिए कि वह है और अपने खोजने वाले को प्रतिफल देता है। परमेश्वर का वचन बताता है कि यदि आप प्रभु यीशु मसीह के चेले हैं तो आपको परमेश्वर को अपने जीवन में प्रथम स्थान देना है। जब हम मत्ती बाईस अध्याय वचन सैंतीस को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, उसने उनसे कहा, तो परमेश्वर अपने प्रभु से अपने सारे मन, अपने सारे प्राण और अपनी सारी बुद्धि से प्रेम रख।